Differential Piece Wage system ये टेलर की ScientificTechniques हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है, ये पीस वेज सिस्टम मतलब पीस के हिसाब से वेजेस डिसाइड करनी है। और एक वर्ड और ध्यान रखना है आपको कि ये जो डिफरेंट है मतलब यहाँ पे वेजेस डिफरेंट होंगी, तो जो चीजें आपने देखी वो आपने एक डिफरेंट वर्ड रखा ध्यान में और दूसरा ध्यान में रखा कि वेजेस डिफरेंट हैं उनके पीस के हिसाब से। ठीक है, अब आपको शॉर्ट में समझा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल बस इतना ध्यान रखिए कि आपका जो टारगेट है वो टेन यूनिट्स का है। अगर आप इस टारगेट को अचीव कर रहे हो तो आप एक एवरेज वर्कर हो, ठीक है। और अगर आप इससे ज्यादा अचीव कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप इलेवन यूनिट्स बना रहे हो, तो आप एवरेज वर्कर नहीं हो, आप कौन हो, एफिशिएंट वर्कर हो। और अगर आप इस एवरेज यूनिट से आप टारगेट से कम बना रहे हो तो आप बन जाते हो बेटा इनएफिशिएंट यूनिट, इनएफिशिएंट वर्कर। तो हमने दो चीजें ध्यान में रखी, एक तो ये कि हम कितने यूनिट्स बना रहे हैं। अगर हम टारगेट बनाते हैं तो हम एवरेज वर्कर हैं, अगर हम टारगेट से कम बना रहे हैं तो हम इनएफिशिएंट वर्कर हैं, और अगर उससे ज्यादा बना रहे हैं तो एफिशिएंट। जैसे आपका स्कूल में होता है, अगर थर्टी परसेंट लिए तो एवरेज, उससे कम लिए तो इनएफिशिएंट, उससे ज्यादा किए तो एफिशिएंट। तो अब बस इतना देखना है कि अगर आपने एवरेज यूनिट्स प्रोड्यूस किए तो आपको फिफ्टी रुपीज पर यूनिट मिलेंगे, ठीक है, एवरेज का फिफ्टी रुपीज पर यूनिट। तो इसी तरह से अगर आपने ज्यादा बना लिए, क्योंकि आपने एक वर्ड ध्यान में रखा था that is different, different wages, तो अगर आप एफिशिएंट वर्कर हो गए, आपने इलेवन यूनिट्स बना दिए, तो आपको इलेवन फिफ्टी के हिसाब से नहीं मिलेंगे, सिक्सटी रुपीज के हिसाब से मिलेंगे, ठीक है। और इसी तरह से अगर आपने नाइन यूनिट्स बनाए, मतलब आप इनएफिशिएंट है, तो भी जो आपकी वेजेस होंगी वो फिफ्टी रुपीज के हिसाब से ना होकर एवरेज यूनिट से कम हो जाएंगे। तो मतलब तीन डिफरेंट रेट्स हो गई, एक एवरेज वर्कर की रेट्स है, एक एफिशिएंट वर्कर की रेट्स है और एक इनएफिशिएंट वर्कर की रेट्स है। अगर आप इसको डिटेल में देखना चाहते हो तो आप वीडियोस में जा सकते हो कि जो कि Principles of Management में है। यहाँ पे आपको शॉर्ट में समझा दिया है, जो आपको याद रखने वाली बात है कि यहाँ पे डिफरेंट रेट्स हैं डिफरेंट यूनिट्स प्रोड्यूस्ड के लिए। एवरेज से ज्यादा तो अलग आपको रेट मिलेगा, एवरेज से कम तो अलग रेट मिलेगा। एवरेज आपने यूनिट्स प्रोड्यूस करे तो आपको फिफ्टी रुपीज जो उन्होंने सेट कर रखे हैं वो मिलेगा। इसमें साथ साथ एक चीज और ऐड कर दें कि इसका फायदा क्या है, what are the benefits और advantage of such type of techniques. इसका सबसे बड़ा फायदा है कि जो हमारे एवरेज वर्कर हैं, वो जो एवरेज वर्कर हैं वो एफिशिएंट में आने की कोशिश करते हैं, जो इनएफिशिएंट हैं वो एवरेज बनकर एफिशिएंट बनना चाहते हैं, ताकि उनको जब हायर रेट से मिलेंगी वेजेस तो उनको बहुत ज्यादा फायदा होगा। So this is the advantage कि एवरेज भी एफिशिएंट बनना चाहता है, इनएफिशिएंट एवरेज की कैटेगरी में आ-, आना चाहता है और एफिशिएंट एफिशिएंट ही बने रहना चाहते हैं। That's all for this video.